के सामने ये है और इसको सिंप्लीफाई करना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो तो कुछ क्यूब दिखाई दे रहा है, कुछ स्क्वायर दिखाई दे रहा है। तो एक बार अभी काम करो, एक आइडेंटिटी रिकॉल करो। ये आपकी थ्री टेन इनवर्स एक्स की, ये आइडेंटिटी रिकॉल कीजिए थ्री टेन इनवर्स एक्स की। ये क्या होती है? ये होती है हमारी टेन इनवर्स आपकी होती है, क्या होती है बताइए?
Three x minus.
Three x minus x cube और अपॉन में one minus three x square, ये होती है। तो काफी हद तक इसके जैसे लग रही है। अच्छा, इसमें एक काम करो, अगर मैं इसमें ए क्यूब से डिवाइड करूं इसके अंदर, ये जो ब्रैकेट के अंदर आप देख रहे हैं, इसमें ए क्यूब से डिवाइड कर दीजिए ऊपर नीचे दोनों को, न्यूमरेटर को भी और डिनोमिनेटर को, ठीक है। तो क्या बनता है आप देखना जरा। तो ये आपका ए क्यूब से डिवाइड कर रहे हैं हर एक को, इसको भी ए क्यूब से किया और इसको भी ए क्यूब से किया न्यूमरेटर में, और डिनोमिनेटर में भी a cube upon a cube और three a x square upon में ए क्यूब। तो ये आपका देखिए क्या बनेगा, सिंप्लीफाई करते हैं आगे। देखो यहाँ पर है ए स्क्वायर, नीचे है ए क्यूब, तो ए स्क्वायर से मतलब इसमें थ्री पावर है तो एक आपकी दो पावर कम हो जाएंगी तो ए रह जाएगा खाली। तो ये बनेगा थ्री एक्स अपॉन ए, और यहाँ पर आप एक काम कीजिए, एक्स अपॉन ए का होल क्यूब कर दीजिए ऐसे, और अपॉन में ए से ए क्यूब से ए क्यूब कट जाएगा तो रहेगा वन और माइनस, और आपका यहाँ पर बचता है, देखो यहाँ पर ए है, यहाँ पर ए क्यूब है, तो स्क्वायर रह जाएगा नीचे, और इसको आप लिख सकते हैं थ्री एक्स अपॉन ए का होल स्क्वायर इसको लिख सकते हैं। तो अब यहाँ पर आप है ना, जो फार्मूला था आपका, ये नॉलेज क्लाउड में रखिए भाई, इस फार्मूले से आप टैली कीजिए, तो जो x है वो x ना होकर x upon ए है, तो इसका मतलब जो आंसर होगा वो थ्री टेन इनवर्स एक्स की बजाय x upon ए लिखेंगे आप, ठीक है। तो यही आपका आंसर होगा। आंसर आ चुका है, इसको कर दो हाईलाइट।